नमस्ते friend, welcome to my channel. रोज़ाना हम घर में कोई ना कोई सीजनली सब्ज़ी बनाते ही हैं और उसी सब्ज़ी को हम थोड़ा अलग अंदाज में बनाएँ तो वो सभी को पसंद आती है। तो चलिए आज बनाते हैं हम गोभी आलू मटर मसाला। तो सब्ज़ी बनाने के लिए मैंने फ्रेश गोभी लिए हैं, इनमें से फ्लोरेट्स 400 ग्राम यूज़ करेंगे और पाँच छः आलू लिए हैं, उबला हुआ है ये, मीडियम साइज़ का है। और एक कप मटर के दाने लिए हैं, ये फ्रेश है, आप चाहे तो फ्रोज़न भी ले सकते हैं। टमाटर तीन और लहसुन पाँच छः कली, प्याज एक और अदरक थोड़ा सा काट के लिए हैं, एक इंच करीब। तो अब सबसे पहले गोभी से फ्लोरेट्स निकाल लेते हैं, आलू को छील लेते हैं और टमाटर, प्याज, अदरक, लहसुन को पीस लेते हैं। तो देखिए मैंने गोभी से फ्लोरेट्स निकाल लिए हैं, आलू छील कर काट लिए हैं और अदरक, प्याज, टमाटर को पीस लिए हैं। तो अब चलिए चलते हैं सब्ज़ी बनाने के लिए। और देखिए मैंने बड़े बड़े टुकड़े में काटे हैं और आलू को बीच से इस तरह से काट लिए हैं, पेस्ट भी बना लिए हैं। तो चलिए अब चलते हैं गैस की तरफ़। तो गैस पर एक बर्तन में पानी रख लिए हैं, इसे उबलने देंगे ढककर। तो पानी उबल चुका है, देखिए अब। तो अब इसमें डालेंगे ये फ्लोरेट्स। अब इन्हें डालकर ढक देते हैं और उबाल आने के बाद एक डेढ़ मिनट और पका लेंगे। थोड़ा सा सॉफ्ट करेंगे, वो गलाना नहीं है हमें। तो चेक करते हैं, उबाल आने के बाद मैंने एक मिनट पका लिए हैं। अब ये थोड़ा सॉफ्ट हो गए हैं। तो इनमें आप डालेंगे मटर और मटर को डालकर इन्हें भी एक मिनट और पका लेंगे दोनों चीज़ को। तो ढक देते हैं और एक मिनट के बाद पानी से निकाल लेंगे दोनों चीज़ों को। तो एक मिनट हो चुके हैं। अब गैस को बंद कर देते हैं और एक जाली पर इन्हें निकाल लेते हैं ताकि पानी एक्स्ट्रा निकल जाए इनसे। सारे निकाल लिए हैं, अब इन्हें साइड रख देते हैं और गैस पर एक पैन चढ़ाकर सब्जी बनाने की तैयारी करते हैं। तो पैन में तेल डाल लेते हैं, तीन चम्मच डाल रहे हैं और तेल को गर्म होने देते हैं। तो तेल गर्म हो चुका है, अब इनमें आलू डालकर थोड़ी देर भून लेते हैं। इसे गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेंगे। तो गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं, देखिए आलू, अब इन्हें निकाल लेते हैं।
तो अब इनमें डालेंगे गोभी और गोभी को भी उसी तरह से गोल्डन ब्राउन होने देंगे दोनों तरफ़। तो देखिए, गोभी को भी गोल्डन ब्राउन होने दिए हैं पलट पलट कर। तो इन्हें भी निकाल लेते हैं। सेम पैन में ग्रेवी बनाएँगे, इनमें तेल है ही। अब इनमें डालेंगे खड़ा मसाला थोड़ा सा। तो दो छोटा टुकड़ा दालचीनी का, दो लौंग, दो छोटी इलायची और एक बड़ी इलायची लिए हैं, इन्हें डाल देते हैं और इसे थोड़ी देर पकने देते हैं। खड़ा मसाला का अरोमा सब्ज़ी में बहुत ही अच्छी आती है, यदि आपके पास है तो ज़रूर डालें, नहीं तो इसके बिना भी बना सकते हैं। और एक लाल मिर्च और एक तेज पत्ता डालेंगे, इन्हें पकने देते हैं थोड़ी देर। अब इनमें डालेंगे जीरा आधा छोटी चम्मच। जीरा डालकर इस तरह से थोड़ी देर चला देते हैं। क्रेकल हो चुका है जीरा। एक पिंच हींग डालेंगे। यदि आप पसंद करते हैं तो डालें, नहीं तो इसके बिना भी बना सकते हैं, लेकिन इसका फ्लेवर बहुत ही सब्ज़ी में अच्छी आती है। अब इसमें डालते हैं एक चौथाई छोटी चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, इससे कलर अच्छा आएगा सब्ज़ी का। और हल्दी पाउडर आधा छोटी चम्मच, धनिया पाउडर आधा छोटी चम्मच, जीरा पाउडर आधा छोटी चम्मच, इसे तुरंत इस तरह से मिला लेंगे और तुरंत ही डालेंगे इसमें ये पेस्ट टमाटर प्याज का। और डालकर इस तरह से चलाते हुए इसे तब तक भूनेंगे जब तक इनमें से तेल अलग न होने लगे। तो देखिए तेल अलग होने लगे हैं मसाले से। अब इनमें डालते हैं मटर और मटर को डालकर एक मिनट चलाते हुए भून लेते हैं मसाले के साथ। तो एक मिनट भून लिए हैं मसाले के साथ मटर को, देखिए। अब इनमें डालेंगे नमक, एक छोटी चम्मच डाले हैं। या अपने स्वाद के अनुसार लेंगे। तो अब इनमें डालेंगे पानी। पानी मैं इसमें डेढ़ कप यूज़ करूँगी। इतने पानी से लटपटी सब्ज़ी बनेगी। यदि आप ग्रेवी रखना चाहते हैं सब्ज़ी में तो दो से अढ़ाई कप पानी डालिएगा। तो पानी को इस तरह से रखते जाएँगे और मिलाते जाएँगे ये मसाले में, एक ही बार में नहीं डालेंगे। अब पानी को डाल लिए हैं। अब उबलने देते हैं ये ग्रेवी को। फिर इसमें डालेंगे आलू गोभी। तो देखिए ग्रेवी उबलने लगा है। अब इनमें डाल देते हैं गरम मसाला आधा छोटी चम्मच। ये घर का कुटा हुआ गरम मसाला है, इसका भी मैं रेसिपी डाली हुई है, यदि आप नहीं देखे हैं तो ज़रूर देखिएगा। तो इस तरह से मिला देते हैं गरम मसाले को और इसमें डालते हैं आलू गोभी। तो गोभी डाल लिए, अब आलू भी डाल लेते हैं और सब्ज़ी को एक बार इस तरह से मिला लेते हैं अच्छी तरह से। तो सब्ज़ी को अच्छी तरह से मिला भी लिए हैं और सब्ज़ी में उबाल भी आने लगे हैं। देखिए तो अब सब्ज़ी को ढककर दो मिनट पकने देंगे और गैस का फ्लेम लो कर लेते हैं क्योंकि सब्ज़ी हमारी पकी हुई है, ज़्यादा गलानी भी नहीं है हमें सब्ज़ी को। तो दो मिनट हो चुके हैं, सब्ज़ी को चेक करते हैं।
तो देखिए, सब्ज़ी हमारी पक चुकी है। इसे हमें ज़्यादा गलानी नहीं है सब्ज़ी को। अब इसे ज़्यादा पकाएँगे तो गल जाएगी ये सब्ज़ी। अब सब्ज़ी में थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया मिलाकर सब्ज़ी को ढक देते हैं और दो मिनट के बाद सर्व करेंगे सब्ज़ी को। गैस ऑफ़ कर देते हैं। तो लीजिए, मैंने सब्ज़ी को सर्व कर लिए हैं। बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है सब्ज़ी से, बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी बनी है और ये सब्ज़ी को आप किसी भी मनपसंद डिश के साथ सर्व कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी लगेगी किसी भी डिश के साथ। तो ये आप सब्ज़ी बनाइए और अपना अनुभव मेरे साथ शेयर कीजिएगा। रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलिएगा और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा ताकि मेरी डेली अपडेट मिलती रहे। तो फिर मिलेंगे एक नए रेसिपी के साथ।